इस्राइल के उस शहर में जो सबसे ज्यादा चर्चा में आया है एशकेलॉन जहां हमास ने हमला किया दक्षनी शहर है इस्राइल का और इस वक्त आपको पहले शहर की तस्वीरे दिखा देया एशकेलॉन में रॉकेट से और मिसाइल दागे थे हमास ने जिसके बाद का पूरा शहर विरान पड़ा है सड़के खाली हैं बीच बीच में कुछ गिने चुने लोग आपको दिख जाएंगे लोगों की आवाज आही पर कोई पाबंदी नहीं है लेकिन डर से लोग अपने घरों में दुपके हुए हैं लोगों में भय का महौल है चिंता है और लगा लोग देख सकते हैं किस तरह से वार एरिया में न्यू जेटिन इंडिया कटि वार एरिया में है किस तरह का मोहौर्ण है तो आप देख सकते हैं है ये ये बिल्कुल वार जोन है लगातार मिसाइल से हमला किया जा रहा है इसराइल हमास के भीछ में जो इस्थिति निव जेटिन इंडिया की टीम जार लगधाटार तक किस तरह का महौल है वो यहां आपको देखने को मिल रहा है सनाटास आ गया है विरानी सा गई है लेकिन हम लोग देख सकते हैं परिवार के साथ निकले थे हम लोग यहां सीसे तूट गए है न्यूजेटीन इंडिया के पूरे वार्ज जोन में फस गई साइरन की आवाजें लगतार आ पर आगे हैं जो रोड पर कुछलो थे वो देख सकते गाड़ी के सीसे तूटे हुए यह कैमरा पर्थन करम करम आपको दिखाएंगे करम आप तस्वीरे दिखाएं यह देख सकते किस तरह की स्थिती है यह पीछे देख सकते इधर यहीं से धमाका हुआ हम लोग यह सीसे त तूटे अभी मिसाइल से हमला हुआ है यह लगतार सडकों पर इस तरह के महौल करम आप उधर की तस्वीरे दिखाएं यह देख सकते पूरा का पूरा धुआ है बीच बीच में सैकडों की संख्या में रोकेट छोड़े जाते इधर की तस्वीरे दिखाएं करम जल्दी से यह देख सकते हैं महौल क्या है यहां रुखना भी ठीक नहीं है पूलीस की तरफ से यह लगतार कहा जा रहे कि ऐसी इलाकों से दिरे लेकर जोन में जब लोग फस रहे तो इसी तरह की इस थिती आ रही है हम आपको तस्वीरे न्यू जेट इन इंडिया आपको लगतार इंडिया की तस्वीर न्यू जेट इन इंडिया आपको लगतार यहां की तस्वीरे भया कर रहे हैं यहां से गाजा पट्टी महज कुछ किलोमीटर की दूरी पर है और वार जोन जो है वो दक्षिन का इलाका है इस बार इस्राइल में लगतार हमास और इस्राइल के बीच बंबारी जारी है गोल जिस देखिए यह यह तस्वीर यह जो दिवाल जंजीर की दिवार बनी थी लोहे की दिवाल बनी यह किस तरह की स्थिती हो गई है यह मिसाइल से लगतार इसी तरह से हमला होता है हमारे सार रिकी शाहीं यह रिकी जी अभी हमने जो महाल देका पूर कि पूरे वार जोन में फस गयते हैं इसी तरह से बार बार हो रहे हैं येस येस दिस आवर लाइफ आपके लिए भी खुद के लिए भी क्योंकि अगर उपर से रॉकेट लॉंचर और ये दिवाल जिस तरह से हिला था गाड़ी के सी से टूटे हुए थे और पूरा का पूरा तो इसी तरह की स्थिती होते हैं आप गाड़ी से उतर गई ऐसा हिदायत दी गई हैं यास इस इस वाट वी हैव तो दूबक के चिप गई क्योंकि दिवाल के नीचे जब आप जाते हैं तो आपकी जान सुरक्षा में हो जाती है यहां कार की स्थिती यह देख सकते हैं यह मिसाइल और जो गोली बारी की जारे उसका असर यह कार अभी हमारे सामने मैं खुद य यहां निजट इन इंडिया के टीम आपको यहां थी और यहां एक भारतिया मूल का परिवार था जो बहुत पहले इस राइल आ चुके है यहूदी परिवार के और किस तरह से हम लोग खुद गाडी छोड के भागे यहां रुकना उचित है अब इस सेफ तो बी हीर इस सेफ एंड विल कम बें देखिए हम उन इलाकों में लगातार आपको रिपोर्ट दिखा रहे हैं जहां इस्थिती बहुत खराब है लेकिन खुद वार जोन में खुद मिसाइलों के बीच में हम लोग फंस गया और यह तस्वीर न्यूजेट इन इंडिया जो आपको दिखा रहा है और इस तरह से स्थिती समाने होते हैं मिसाइल दखता है गोली बारी होती है और फिर कुछ कारे आपको सड़क पर दिखेंगी हम भी उसी तरह से निकलते हैं कैमरा परसें करम से कहेंगे वो अपनी सीट ले और यहां इस यह जो हमारे पास वाक्या घटा है हम बिलकुल सह हम गए थे जो परिवार हमारे साथ निकले हैं उनके लिए भी और खुद के लिए भी लेकिन न्यूजेटिन इंडिया आपको लगातार गाजा पट्टी एसकेलॉन इसराइल के हर इलाके से वो तस्वीर आपको दिखाएगा जो आपने बिछले कई दसक में इसराइल और फ इसराइल की तरफ से भी हमला हो रहा है हमास की तरफ से भी हो रहा है और देखें यह मिसाइल आपको यह मिसाइल छोड़ी गई थी क्या इस्थिती है इस तरह से हर मिनट पे कुछ कुछ मिन्टों पे इस तरह की मिसाइल छोड़ी जाती और यहां देखिए यहां अकट टकर आई है उन धमाकों की गुंज हमें भी सुनाई दी थी यहां कुछ मार्केटेरिया खुले हुए हैं और इस तरह की तस्वीर आपको जगा जगा देखने को मिलेगे हर तरफ से टूटे हुए हैं न्यू जटिन इंडिया की टीम आपको हर जगा कि तस्वीर आपको दिखार यह देख सकते हैं यह यह मिसाइल यह देखिए अभी थोड़ी देर पहले कुछ देर पहले यह मिसाइल छोड़ी गई दोनों तरफ से इस तरह से हमले लगातार किये जा रहे और यह देखिए यहां का टकराया था यहां का टकराया था करम आप दिखाईए यह यहां का टकराया और इसकी गुंज यहां से 100-200 मीटर तक हम तक सुनाई दी थी जहां गाड़ी के सीसे तुट गए और यहां यह देखिए इस तरह से बीच-बीच में लगातार जो ध्वस्त होते हैं बिजली के खंभों पे बिजली की तार पे प्रभाव पड़ता है उसको जोडने का काम करता और इधर करम इधर दिखा यह इसके लौन में है इसके लौन सबसे बड़ा सहर है दक्षिन का जहां हमास ने हमला क्या जिसका जवाब दक्षिन में सहर हमास से नजदीक है तो हमास के निशाने पे सबसे नजदीक भी है और हमास को निशाना लगाना भी यहां से हमास को भी निशाना लगाना आसान होता है इसराइल ने जवाबी कारवाई गाजा पट्टी में के देख सकते किस तरह से सीसे टूटे हुए हैं लगातार कई मिसाइल से एक के बाद एक हमला हुआ इसी तरह से लगातार दुकानों में घरों पर हमले हो रहे हैं एशकेलोन की यही स्थित पर ने जरूर चल रही है लेकिन जीवन और मौत का फर्क बहुत कम हैं वहां दूर देखिए वहां दूर जो कार है उसकी स्थिति क्या है इसी तरह से मिसाइल लगातार छोड़े जाते हैं और स्थिति सडग पर क्या यह गाडिया चल रही है जो एक जगह से दूसरी जगह जाती जरूर है लेकिन जैसे ही साइरन बचता है उसके तुरंट बार लोग छुप जाते हैं दिवालों में दिवालों की आड में छुप जाते हैं ताकि जान बचे अभी हम भी फस गए थे और इस थिती आपने देखी थी तो ये है इसके लौन विरान सा हो गया है यहां कुछ देर पहले ये एक देखिया किस तरह से अब ये मिसाइल का तो नहीं लगता लेकिन कुछ नुकसान हुआ है उसी का ये है निशान आप देख सकते हैं तो इतना जोरदार ढंग से लगातार हमले किये जा रहे हैं कि एसके लौन पूरी तरह से युद्ध छेत्र में डेली जीवन का हिस्सा हो गया है